कर्क राशि वालों, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस YouTube channel पर। दोस्तों, आप सभी को बता दें, एक विचित्र घटना होने वाली है। कल से आपके जीवन में जो होगा, आपकी आंखें खुली की खुली रह जाएगी। जी हां दोस्तों, कुछ ऐसी रोंगटे खड़े कर देने वाली घटना होने वाली है कि आपको दिन में तारे दिखाने लग जाएंगे। खुद आपको अपनी आंखों पर यकीन नहीं होगा। ऐसा चमत्कारी घटना कल से आप सभी के जीवन में होने वाली है दोस्तों। लेकिन इसके लिए आपको कुछ बातों का ध्यान अवश्य ही रखना होगा, नहीं तो दोस्तों आप बहुत ज्यादा पछताएंगे, क्योंकि यह समय कोई मामूली समय नहीं है। ग्रह गोचर के आधार पर यह समय बहुत ज्यादा शक्तिशाली समय है, तो इस समय के साथ चलेगा वह हमारा माल हो जाएगा, और जो यह समय को नजरअंदाज करेगा वह धीरे धीरे बर्बाद हो जाएगा, कंगाल हो जाएगा। क्योंकि दोस्तों, जो भी समय, जो भी कार्य आप सभी के जीवन में आते हैं, उसके पीछे ईश्वर का ही हाथ होता है, और जो ईश्वर के हाथ पकड़कर आगे बढ़ता है वह जीवन में तरक्की करता है, सफलताओं को प्राप्त करता है, और जो ईश्वर के हाथ को ठुकरा देता है उसे नजरअंदाज कर देता है। जाने अनजाने ही सही, लेकिन उसके जीवन में उसका फल अवश्य मिलता है। यानी कि आप समय का जैसा सदुपयोग करेंगे, ग्रह गोचर का लाभ उठाना चाहेंगे तो आपको लाभ मिलेगा। और यदि आप आज किस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखेंगे तो यह समय का पूरी तरह से लाभ उठा पाएंगे। इसलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को अकेले शांत जगह पर ध्यान से देखना। वीडियो शुरू करने से पहले जितने भी माता रानी के सच्चे भक्त हैं, सर्वप्रथम वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा और नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में सच्चे मन सच्चे हृदय भाव से जय माता दी 3 बार लिख दीजिएगा। माता रानी का सीधा आशीर्वाद और प्यार आप सभी को प्राप्त होगा, आपके परिवार को प्राप्त होगा। अब जो होने वाला है उसे सुनकर आपके कानों पर विश्वास नहीं होगा। अब जो हम आपको बताने जा रहे हैं कि आपकी जिंदगी में अब क्या होने जा रहा है। जी हां प्यारे दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना है। तो अब आप दिल को थाम कर रखिए, क्योंकि कुछ ऐसी बातें आपको हम बताने वाले हैं, कुछ ऐसे महत्वपूर्ण जानकारी हम आपको देने वाले हैं जिसे सुनकर आपके होश हवास उड़ जाएंगे। जी हां प्यारे दोस्तों, आपके शरीर के एक एक रो खड़े हो जाएंगे, क्योंकि कुछ ऐसी जानकारी ही आपको पता चलने वाली है आपके जीवन काल से जुड़ी, जो इस दौरान आपकी जिंदगी में घटित होने वाली है। इस घटना को होने से कोई भी रोक नहीं पाएगा, जो घटना अब आपके जीवन में होने जा रही है। प्यारे दोस्तों, आपको सबसे पहले तो इन बातों से बिल्कुल भी डरना और घबराना नहीं है, क्योंकि यह घटना कोई आपके जीवन को बर्बाद नहीं करेगी या आपके जीवन में नया संकट नहीं लेकर आएगी।
यह घटना तो आपके जीवन को स्वर्ग से भी बेहतरीन बना देगी। आपके जीवन में सभी ऐसो आराम की आपको प्राप्ति होगी। जी हां प्यारे दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना है। ऐसा सबके नसीब में भी नहीं होता है जो आपके जीवन में घटित होने वाला है। प्यारे दोस्तों, आपको अपने ही आंखों पर विश्वास कर पाना बहुत ही मुश्किल हो सकता है। यह घटना देखकर आप बेहोश हो जाएंगे। जी हां प्यारे दोस्तों, आपके शरीर के रोंगटे खड़े हो जाएंगे। कुछ ऐसा भयंकर घटना आपके जीवन में होने वाला है। आपको हम पूरे विस्तार से बताने वाले हैं, लेकिन आपको बता दें कि इससे आपको डरना बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि जो बातें हम आपको बताने वाले हैं वह आपके दिल की धड़कनों को बढ़ा सकते हैं। जी हां प्यारे दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना है, क्योंकि घटना ही कुछ ऐसी आपकी जिंदगी में आपके साथ होने वाली है जिसे सुनकर आपके हाथ पैर भी काट सकते हैं, क्योंकि कुछ ऐसी घटना होने वाली है। प्यारे दोस्तों, ये सभी के जीवन में ऐसी घटना नहीं होती है और ना ही आपके भी जीवन में ऐसी घटना पहले कभी हुई होगी और न ही अब से पहले, यानी कि आने वाले समय में भी अब ना ऐसी घटना होने वाली है। यह समय ही कुछ ऐसा बड़ा बवाल मचाने वाला है। बहुत ही भयंकर समय आपके जीवन का आ गया है। जी हां प्यारे दोस्तों, यूं कहें तो सूरज उलटी दिशा से निकल रहा है, जिसके वजह से आपका जीवन बहुत बड़ा होने वाला है। आपके जीवन का सबसे बड़ा समय आपको मिल रहा है। प्यारे दोस्तों, आपको हम बता दें कि यह जो घटना है सुनकर आप बेहोश तक हो सकते हैं। जी हां प्यारे दोस्तों, क्योंकि आप बड़े ही नरम दिल के होते हैं, इसके वजह से आपका शरीर ठंडा पड़ सकता है। जी हां प्यारे दोस्तों, तो प्यारे दोस्तों इसलिए जानते हैं कि इस समय कौन सी बड़ी घटना आपके जीवन में होने वाली है, जिसके चलते प्यारे दोस्तों आपका पूरा परिवार भी कुछ इस प्रकार से होने वाला है कि वह भी अपने भावनाओं को अपने वश में नहीं कर पाएंगे। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें कि बहुत ही नसीब वालों के जीवन में ऐसा होता है जो अब आपके जीवन में होने वाला है। प्यारे दोस्तों, इसके साथ अब आपको अपने कर्मों को बड़ा ही सोच समझकर आगे बढ़ना होगा, क्योंकि एक कदम आपकी गलती से भर आप बहुत भयंकर नुकसान दे सकता है। इसलिए आपको कुछ ऐसी गलतियां हैं जो इस दौरान भूल कर भी नहीं करनी है और उन्हीं के साथ यह घटना होगी जिन्होंने पिछले 15 से 20 दिनों के अंदर यह कार्य किया होगा, उन्हीं के साथ या बेहोश कर देने वाली घटना होगी। क्योंकि प्यारे दोस्तों, जैसा आपके साथ होने वाला है वैसा सबके साथ तो कभी नहीं होगा और आपके भी जीवन में बार-बार ऐसा तो नहीं होने वाला है। जी हां प्यारे दोस्तों, और ना ही आज से पहले कभी आपके जीवन में ऐसा हुआ होगा। अब जो होने वाला है वह बहुत ही नया होने वाला है। इसका असर जीवन पर आप भी पड़ने वाला है, जिसे आप अपने इस जरा मत तो भूल ही नहीं पाएंगे जो आपके साथ होने वाला है। लेकिन ऐसी कौन सी घटना आपके जीवन में होने वाली है, इसके बारे में आगे हम आपको बताने जा रहे हैं। तो बड़ा ही शांति से और पूरे दिमाग से इस बातों को सुनिए, पूरे गौर से इन्हें जानकारी को अपने जीवन में प्राप्त करेगा,
क्योंकि इसमें आपको कुछ ऐसी गलती के, के बारे में बताने जा रहे हैं जो आपको इस दौरान भूल कर भी नहीं करनी है, और साथ ही ऐसे कार्य भी आपको हम बताने जा रहे हैं जो आपको इस दौरान जरूर करने चाहिए। लेकिन प्यारे दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जो भी भगवान श्री राम व श्री हनुमान जी के सच्चे भक्त इस वीडियो को देख रहे हैं तो वीडियो को प्यारा सा एक लाइक जरूर करें। साथ ही आप अपने सच्चे मन हृदय भावना के साथ कमेंट बॉक्स में जय श्री राम जय श्री हनुमान अवश्य लिखिए। प्यारे दोस्तों, प्रभु श्री राम प्रभु श्री संकट मोचन हनुमान जी की कृपा से आपके जीवन की सभी संकट का अंत होगा। आपकी अब तक की सभी अधूरी मनोकामनाएं बहुत ही जल्द पूरी होगी, तो आप जरूर ही लिखिए। प्यारे दोस्तों, उन कार्यों के बारे में आपको हम बताने वाले हैं, लेकिन आप अपने दिल को थाम कर रखना है, थोड़ा भी डरना नहीं है, क्योंकि यह घटना आपके जीवन को भी बदल सकती है। आपके जीवन में बड़ा उदल पुथल होगा। जी हां प्यारे दोस्तों, और आप भी देखकर यही कहेंगे, हे भगवान, ये कैसी लीला है, आपकी धन है प्रभु, आपकी लीला। जी हां प्यारे दोस्तों। प्यारे दोस्तों, सबसे पहले हम पिछले 15 से 20 दिनों में किए गए कार्यों के बारे में बात कर लेते हैं। यदि आपने यह कार्य किया है तो आपके साथ यह बड़ी घटना होगी। तो प्यारे दोस्तों, पहले जो कार्य है वह प्यारे दोस्तों, यदि आपने पिछले दिनों में किसी मंदिर में जाकर पूजा पाठ किया है तो प्यारे दोस्तों, आपके साथ 15 से 20 दिनों में किसी मंदिर में जाकर ईश्वर के आगे प्रार्थना किया है, अपने पूरे श्रद्धा भाव के साथ अपने मनोकामना को ईश्वर से मांगा है, तो प्यारे दोस्तों, उसका परिणाम आपको दिखाई देगा और आपके जीवन में यह बड़ी घटना हो सकती है। प्यारे दोस्तों, इसके साथ जो दूसरा कार्य है वह दोस्त कार्य है। यदि आपने इन 15 से 20 दिनों के अंदर अपने पैसों का दान दिया है किसी को, या फिर किसी जरूरतमंद व्यक्ति की सहायता की है, या किसी जीव जंतु का ही सहायता किया है, यदि आपने इन 15 से 20 दिनों के अंदर, तो यह घटना भी आपके साथ होने वाली है। जी हां प्यारे दोस्तों, इस घटना को होने से कोई भी नहीं रोक सकता है।
प्यारे दोस्तों, अब आपके घरों में एक ऐसी शक्ति का आगमन होने वाला है जो पूरी तरह से अदृश्य है। प्यारे दोस्तों, लेकिन इसका प्रभाव, इनका चमत्कार आपके जीवन पर इस प्रकार से दिखाई देगा कि आपका भी होश उठ जाएंगे। आपको अपने ही घरों में कुछ अजीब तरह की की घटनाएं दिखाई देंगी, जिनके चलते आपको अपने आंख पर भी विश्वास नहीं होगा। प्यारे दोस्तों, आज से इन शक्तियों का आगमन शुरू होने वाला है। प्यारे दोस्तों, संभावना है कि आज शाम में यह शक्ति आपके घर में प्रवेश कर जाए। आपके घर पर एक आदर्श शक्ति का आगमन हो रहा है, जिसके चलते अब आपका घर सिर्फ घर नहीं बल्कि एक मंदिर बन जाएगा, एक स्वर्ग के समान आपका घर हो जाएगा। प्यारे दोस्तों, यह कोई साधारण बात तो बिल्कुल भी नहीं है, यह आपके द्वारा किए गए कर्मों का ही फल है। प्यारे दोस्तों, कहते हैं कम कभी व्यर्थ नहीं जाता है, हर एक कर्मों का फल अवश्य ही मिलता है। भले ही थोड़ा समय लगता है, लेकिन मिलने जरूर है। भगवान के घर देर होता है, लेकिन अंधेर नहीं। तो ऐसे में आपके घर पर एक आदि से शक्ति का आगमन आपके कर्मों के ही वजह से हो रहा है। अब आपकी जिंदगी की जो सबसे बड़ी परेशानी है या मनोकामना है, वह बहुत ही जल्द अब आपको पूरी होती हुई नजर आने वाली है। लेकिन प्यारे दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जो माता अन्नपूर्णा व देवों के देव महादेव के सच्चे भक्त इस वीडियो को देख रहे हैं, तो वीडियो को प्यार से रिप्लाई जरूर कर दें। साथ ही आप अपने सच्चे मन हृदय भाव के साथ कमेंट बॉक्स में जय माता दी, जय मां अन्नपूर्णा व हर हर महादेव जरूर लिखिए। जीवन में खूब आप तरह की करेंगे। आप जो भी चाहते हैं वह सब कुछ आपको प्राप्त होगा और महादेव आपकी सभी इच्छाओं को पूरी करेंगे। आपके ऊपर आने वाले संकट को पहले ही समाप्त कर देंगे। तो प्यारे दोस्तों, आप जरूर लिखिए। तो प्यारे दोस्तों, इसके साथ ले जान लेते हैं कि अब आपको कौन सी गलती नहीं करनी है। इस समय में इतने खास व इतनी भयानक समय मैं आपको बोलकर भी भूल से भी कोई भी कार्य नहीं करना है, जिसके वजह से इसका शुभ परिणाम मिलने के बजाय इसका आपको अशुभ परिणाम मिलने लगे। इसलिए आपको बहुत ही सजग रहना होगा और कोई भी ऐसी गलती नहीं करनी होगी, क्योंकि जो समय है वह आपके लाभ को लेकर आया है। तो यदि आप इस समय का लाभ लेना चाहते हैं तो आपको यह दो गलती बिल्कुल भी नहीं करनी है, नहीं तो इसका बुरा परिणाम भी आपको मिल सकता है। तो ले प्यारे दोस्तों, पहले उन गलतियों के बारे में जान लेते हैं। तो प्यारे दोस्तों, इस समय आपको बता दें, किसी भी असहाय व्यक्ति का मजाक नहीं उड़ाना है। जी हां प्यारे दोस्तों, यदि आपके सामने कोई ऐसा व्यक्ति है जो निधन हो, जिनके पास पैसा ना हो, यूं कहे तो कोई गरीब व्यक्ति हो, तो आप उनका किसी से भी उनके बारे में बातचीत करके मजाक बिल्कुल नहीं उड़ाना है और ना ही किसी का अनादर करना है। जी हां प्यारे दोस्तों, यदि आपके सामने कोई भी ऐसा अजीबोगरीब व्यक्ति भी आता है तो आप उनका सम्मान करें, न कि उनका मजाक बनाएं। प्यारे दोस्तों, इसके साथ दूसरी जो गलती आप आपको नहीं करनी है, यदि आप अभी पिछले समय में किसी व्यक्ति से धन उधार लिया था और अब तक आपने उनका पैसा वापस नहीं किया है, तो प्यारे दोस्तों, आपको याद करके उन्हें सभी लोगों के पैसे को एक एक करके वापस कर ले चाहिए जिनका आपने लिया था। जी हां प्यारे दोस्तों, क्योंकि दूसरे का धन लेकर आपका भी राजा नहीं बन सकते हैं और ऐसे लोगों से भगवान भी नाराज हो जाते हैं और उनका जीवन पूरी तरह गरीबी में हो जाता है। तो आपको यह गलती नहीं करनी है, आपको दूसरे का पैसा उन्हें वापस जरूर करना है जिसका अशुभ परिणाम आपको मिले। इसके लिए आप बहुत ही सावधान रहे। यदि कोई भी कोई भी आपको किसी कार्य के लिए चढ़ता है तो तो आप किसी भी गलत कामों में अपने कदमों को आगे बिल्कुल ना बढ़े, क्योंकि आपका कम आपसे है और आप आगे से कम करेंगे, वैसा ही फल आपको प्राप्त होगा। खैर प्यारे दोस्तों, अब हम जानते हैं कि ऐसी कौन सी घटना है जिन्हें और जीने सुनकर आप बेहोश हो सकते हैं, आपके रोंगटे तक खड़े हो सकते हैं। तो प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, इस समय जो घटना आपके जीवन में घटित होने वाली है वह प्यारे दोस्तों आपके पीछे एक बहुत बड़ी शक्ति का साया चलने वाला है। जी हां प्यारे दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना है। जो लोग इस बात को हेल्थ और जिन लोगों को लगता है कि यह सभी बातें गलत है, उन्हें भी इस चीज का अनुभव होने वाला है और बहुत बड़ी शक्ति का साया पड़ने वाला है। ऐसा से नजर आ रहा है कि आपके ऊपर कुछ बहुत ही अच्छी शक्ति का साया है। प्यारे दोस्तों, किसी देवी माता का शक्ति का साया है जिनकी पूजा पाठ आपके घर में होती है। उनकी कृपा आपके परिवार के ऊपर बरस रही है, जिसके चलते अब आपके जीवन में आप समय प्रबंधन में सफल हैं तो आपकी सभी मुश्किलें आसान हो जाएंगी। इस दौरान आपको अपने अहंकार को त्याग कर परिस्थितियों के साथ तालमेल बिठाने की सख्त जरूरत रहेगी। आपको करियर या व्यवसाय में प्रगति या विशेष पद पाने के लिए कुछ समय इंतजार करना होगा। यह समय करियर के लिए अनुकूल रहेगा। इस अवधि में आपको सत्ता पक्ष से भी लाभ मिलने की संभावना है। व्यापार में मनचाहा लाभ मिलेगा। लव लाइफ में चल रही गलत फहमियां को सुलझाने के लिए विवाद की बजाय बातचीत का सहारा लें। इस संबंध में किसी महिला मित्र की मदद बहुत फायदेमंद साबित होगी। दाम्पत्य जीवन में मधुरता बनाए रखने के लिए जीवन साथी की भावनाओं को नजरअंदाज करने से बचें। स्वास्थ्य की दृष्टि से जनवरी के महीने में आपको न सिर्फ अपना बल्कि अपने पिता का भी बहुत ख्याल रखने की जरूरत है। अपने खान पान पर विशेष ध्यान दें और आलस्य से बचे। कठिन परिस्थितियों में प्यार से काम लेना ही समझदारी होगी।
परीक्षा और प्रतियोगिता की तैयारी कर रहे विद्यार्थियों को सफलता पाने के लिए तैयार रहे। आपका दिन लाभकारी रहेगा। कार्यों को लेकर मानसिक रूप से मजबूत रहेंगे। सामाजिक कार्यों से आपके सम्मान और यश में वृद्धि होगी। किसी काम की सराहना या प्रोत्साहन के लिए आपको पुरस्कृत किया जा सकता है। कड़ी मेहनत से किए गए काम में बेहतरीन नतीजे मिलेंगे। आपकी योजनाओं से व्यापार भी सफल रहेगा और आपको धन की प्राप्ति होगी। खर्चों में थोड़ी वृद्धि हो सकती है, इसलिए सावधान रहे। बेवजह किसी से टकराने की कोशिश ना करें। दाम्पत्य जीवन किसी बात पर तनावपूर्ण हो सकता है। हालांकि लव लाइफ सामान्य रहेगी और अपने पार्टनर से आर्थिक मदद मांग सकते हैं। प्यारे दोस्तों, इस समय आप खुद पर काफी ध्यान देंगे, जिससे आप कुछ नए कपड़े खरीद सकते हैं या मनोरंजन के साधनों का भरपूर उपयोग करेंगे। पारिवारिक जीवन अच्छा रहेगा। लव लाइफ वालों के लिए दिन सुखद रहेगा। थोड़ी बहुत मानसिक चिंताएं जरूर रहेंगी, जिन पर ध्यान देने की जरूरत होगी। भाग्य प्रबल रहेगा, लेकिन परिवार में किसी बुजुर्ग व्यक्ति के स्वास्थ्य में परेशानी आ सकती है। काम के सिलसिले में काफी भाग दौड़ रहेगी, लेकिन परिणाम सकारात्मक रहेंगे। आय में वृद्धि होगी। समाज के प्रतिष्ठित लोगों से आपके संबंध बनेंगे, जो आपके लिए बहुत फायदेमंद साबित होंगे। स्वास्थ्य थोड़ा कमजोर रहेगा, इसलिए सावधानी बढ़ते। पारिवारिक वातावरण अच्छा रहेगा। लव लाइफ पॉजिटिव रहेगी और प्रिय से पुरानी गलतफहमियां दूर होंगी। शादीशुदा जातकों को अपने वैवाहिक जीवन में तनाव का सामना करना पड़ सकता है। कामकाज के सिलसिले में दिन प्रतिदिन आपके पक्ष में रहेगा। आपको शक्ति और चुनौतियों से लड़ने का साहस भी देगा। का क्षेत्र में आपको विरोधियों से सावधान रहना होगा, क्योंकि वे आपके खिलाफ साजिश रच सकते हैं। वैवाहिक जीवन के मामले में पति पत्नी का रिश्ता मजबूत होगा। लव लाइफ में प्यार बढ़ेगा और रोमांस के मौके मिलेंगे। काम के सिलसिले में दिन बहुत ही अच्छा रहेगा। अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें, क्योंकि बीमारी से परेशान हो सकते हैं। साथ ही अपने खान पान और दिनचर्या का ध्यान रखें। काम के बीच में आराम करने से मानसिक तनाव कम होगा। संतान के कार्यों पर ध्यान देंगे। लव लाइफ के लिहाज से दिन अच्छा रहेगा। वैवाहिक जीवन अन्य दिनों की तुलना में कुछ सुधार के साथ आगे बढ़ेगा। भाग्य प्रबल रहेगा, जिससे आप काम के सिलसिले में अच्छे परिणाम प्राप्त कर सकेंगे। पारिवारिक जिम्मेदारियों पर काफी ध्यान देंगे और घरेलू खर्चे भी बढ़ेंगे, लेकिन आपको सुख की प्राप्ति होगी। शादीशुदा जातकों का दिन अच्छा रहेगा, लेकिन जीवन साथ से किसी बात को लेकर नाराज हो सकते हैं। लव लाइफ वाले अपने पार्टनर से शब्दों को लेकर संभल कर रहे काम में दक्षता के कारण आपको अच्छे परिणाम की प्राप्ति होगी। व्यापारियों का आज का दिन सफल रहेगा। आपका दिन भावनाओं से भरा रहेगा। प्यारे दोस्तों, अब आपको अपने थोड़ा सा ध्यान अपने निजी जीवन पर भी देना होगा।
कार्य क्षेत्र में कुछ जिम्मेदारियां इंतजार कर रही हैं, उन्हें पूरा करने का प्रयास करें। किसी का बिगड़ता स्वास्थ्य चिंता का कारण बन सकता है। परिवार के छोटे सदस्यों से मित्रवत व्यवहार करें और उनके साथ अच्छे संबंध बनाएं। जीवन साथी के साथ कहीं बाहर खाने जा सकते हैं। लव लाइफ के मामले में दिन सामान्य रहेगा। काम के सिलसिले में आलस्य नहीं बल्कि मेहनत काम आएगी। आपका यह समय लाभदायक रहेगा। कार्य क्षेत्र में जिम्मेदारियों को बहुत अच्छे से निभाएंगे, लेकिन किसी बात को लेकर चिंतित भी रहेंगे जिसके मूल में परिवार की स्थिति होगी। नौकरी में आपको सराहना मिलेगी और अधिकारी आपका साथ भी देंगे। व्यापार में विरोधियों पर आप भारी रहेंगे। स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, जिससे विभिन्न प्रकार के कार्यों में सफलता मिलेगी। सामाजिक कार्यों में एक साथ कई बातें दिल में आएंगी और थोड़ा भावुक भी होंगे, जिससे मदद के लिए लोग आगे आएंगे। बातूनी रवैये से परिवार में झगड़े हो सकते हैं, इसलिए सावधान रहे। दाम्पत्य जीवन सामान्य रहेगा। लव लाइफ में कुछ परेशानी आ सकती है। आपका पार्टनर किसी बात को कुछ ज्यादा ही तवज्जो देंगे, जिससे आप मुश्किल में पड़ सकते हैं। काम के सिलसिले में अच्छे नतीजे पाने के लिए कड़ी मेहनत करनी होगी और अधिकारियों का सहयोग पाने की कोशिश करनी होगी। प्यारे दोस्तों, इसके उपरांत खर्चे कम होने लगेंगे, जिससे कुछ राहत मिलेगी। परिवार का सम्मान बढ़ेगा। आप किसी बात को लेकर चिंतित हो सकते हैं, इससे बचने की कोशिश करें क्योंकि यह आपको बीमार कर सकता है। लव लाइफ में भरपूर प्यार रहेगा। शादीशुदा जातकों के घरेलू जीवन में आज खुशनुमा पल आएंगे, जिससे मन प्रसन्न रहेगा। आय में वृद्धि होगी, लेकिन खर्चे अधिक होंगे। स्वास्थ्य कमजोर रहने से तनाव तो रहेगा, लेकिन परिजनों का सहयोग आपको मजबूत करेगा। लव लाइफ के लिए दिन अच्छा है। कार्य क्षेत्र में नई योजनाएं बनाएंगे, जिसमें अधिकारियों का सहयोग मिलेगा। शादीशुदा जातकों के जीवन में खुशियां बढ़ेंगी। जीवन सा साथी की वजह से कोई बड़ा फायदा हो सकता है, जिससे आप उनको कोई बड़ी ट्रीट देंगे। आपकी सेहत में सुधार आएगा। काम के सिलसिले में अधिक ध्यान देने की आवश्यकता होगी। पारिवारिक वातावरण तनाव दे सकता है। दाम्पत्य जीवन के लिए दिन अच्छा रहेगा और जीवन साथी से किसी अच्छे काम की सलाह मिल सकती है, जो लाभदायक रहेगी। भाइयों के साथ मिलकर नया बिजनेस शुरू करने की योजना बना सकते हैं। जो लोग शहर में जाकर मनोरंजन कर रहे हैं, उन्हें अपने कीमती वस्तुओं का ध्यान रखना होगा और स्वास्थ्य के प्रति भी सचित्र ना होगा। प्यारे दोस्तों, यदि आप मित्रों के साथ कहीं घूमने फिरने घर से दूर निकल है तो वहां पर आपको वाद विवाद करने से भी बचना होगा। अहंकार किसी बात का ना दिखाएं। अजनबी व्यक्तियों पर रोप झड़ने से बच्चे अन्यथा परेशानी हो सकती है। जो लोग घर वापस आ रहे हैं, उन्हें अपने सभी वस्तुओं को स्वाधीनता से जांच करके ही उसे जगह से निकलना चाहिए। प्यारे दोस्तों, इसके साथ आपका यह जो समय है, यह काफी मौज मस्ती के साथ बीत रहा है। आपका यह जो समय रहने वाला है, वे आपके लिए खुशियों से भरा समय रहेगा। जो लोग नौकरी की दिशा में बहुत ही कोशिश कर रहे हैं, तो आपके किए गए प्रयासों का आपको फल मिलने वाला है। आपके चारों ओर का वातावरण भी खुशनुमा रहेगा। इस दौरान आपको परिवार में एक दूसरे के साथ किसी बात को लेकर तनाव की स्थिति भी उत्पन्न हो सकती है। प्यारे दोस्तों, आप सभी को बता दें कि यदि कोई कला आपके जीवन में है तो वह भी अब दूर होगी। प्यारे दोस्तों, इस दौरान सब एक दूसरे के प्रेम में डूबते नजर आएंगे। आपके घर परिवार में भी सबका माहौल बहुत ही अच्छा रहेगा। वही विद्यार्थियों को अपने पढ़ाई लिखाई को लेकर किसी मित्र से कुछ बातचीत करनी पड़ सकती है। जो लोग किसी संपत्ति को खरीदने का सपना देख रहे थे, उनका यह सपना अब पूरा होने वाला है। आपका यह जो समय है, धन संबंधी मामलों में थोड़ा सतर्कता रखने के लिए रहेगा, क्योंकि कोई व्यक्ति आपके परेशानी का कारण बन सकता है। इस दौरान यदि आप कोई व्यवसाय या कोई बिजनेस शुरू करने जा रहे हैं तो प्यारे दोस्तों, किसी अनुभवी व्यक्ति से बातचीत अवश्य कर लें। इससे आपको कई सारे अनुभव भी प्राप्त होंगे। प्यारे दोस्तों, जो लोग कारोबारी हैं उन लोगों को कुछ अच्छा खासा डील प्राप्त होगा और इस डील के लिए आप किसी वरिष्ठ सदस्य या अनुभवी व्यक्ति से सलाह मशवरा करके आप बहुत ही बड़ा लाभ कमा सकते हैं। इस दौरान आपकी तरक्की में आपके कुछ विरोधी बाधा बन सकते हैं, क्योंकि आप इस दौरान बहुत ही ज्यादा आगे बढ़ने वाले हैं और उसी के साथ आपके नए शत्रु भी बनेंगे। इस दौरान आप अपने चतुर बुद्धि का प्रयोग करके अपने विरोधियों, अपने शत्रुओं से बच सकते हैं। वही जो लोग बैंकिंग क्षेत्र में कार्यरत हैं, उन लोगों को कोई अच्छा मौका लाभ का हाथ लग सकता है। स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं यदि कोई घेरी हुई है आपको, तो आपको डॉक्टरी परामर्श जरूर ले लेना चाहिए। माता पिता से यदि आपने किसी वादे को किया है तो आप अपने वादे को पूरा करें। परिवार में लोग आपके बातों का भी पूरा मान रखेंगे, जिसके वजह से आपको अपने ऊपर भी बड़ा गर्व होगा। यदि आपने किसी योजना यानी कि सरकारी योजना में धन लगाने का विचार किया है तो आपकी यह इच्छा पूरी हो सकती है। यदि आपको कोई परिजन आपके घर से दूर रहता है या विदेश रहता है तो आपको उनसे बातचीत करने का मौका मिल सकता है। इसके उपरांत आपके घर से कोई व्यक्ति भी घर से दूर जाने वाला है, जिसके लिए आप थोड़े भावुक नजर आएंगे। प्यारे दोस्तों, यदि इस दौरान आपको कार्य से जुड़ा या परिवार से जुड़ा या किसी खास क्षेत्र से जुड़ा कोई बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी यदि प्राप्त हो तो ऐसी जानकारी को किसी भी व्यक्ति के साथ साझा करने से बचें।
आप इन बातों को लिख बिल्कुल भी ना होने दें, नहीं तो इसके लिए के बाद में आपको पछतावा हो सकता है। इस दौरान आप अपने परिवार वालों के साथ या अपने मित्र के साथ कहीं घूमने फिरने जाने की सोच सकते हैं। प्यारे दोस्तों, यदि आपके जीवन में किसी भी क्षेत्र के बात को लेकर कोई चिंताएं बनी हुई हैं तो आपकी इन चिंताओं का हल निकल सकता है। जी हां प्यारे दोस्तों, आपकी चिंता समाप्त हो सकती है। प्यारे दोस्तों, जीवन साथी के साथ संबंधों में यदि कोई वाद विवाद चल रहा है तो वह भी अब दूर हो जाएगा। वही प्रेम जीवन में जी रहे लोगों को थोड़ा इस दौरान सतर्क रहना होगा, क्योंकि आपके प्रेम जीवन के बीच में कोई व्यक्ति आ सकता है। किसी बाहरी व्यक्ति के चलते आप दोनों के बीच तनाव की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। प्यारे दोस्तों, वह व्यक्ति आपका कोई खास मित्र भी हो सकता है जो आप दोनों के प्रेम को देखकर उनके मन में या यानी कि जलन की भावनाएं उत्पन्न हो गई हों, वही ऐसा काम कर सकता है। तो इस दौरान आप अपने और अपने लव पार्टनर के बीच किसी भी तीसरे व्यक्ति को न आने दें, ना ही किसी से कोई भी बात करवाएं, तो आपके लिए बेहतर होगा। प्यारे दोस्तों, जो लोग भविष्य में प्रेम विवाह करने की योजना बनाए हैं उन्हें बहुत ही सोच समझकर फैसला लेना होगा। जल्दबाजी में और अपने ऊपर घमंड करके कोई भी फैसला बिल्कुल ना करें, नहीं तो इसके लिए आपको बाद में बहुत ही बुरा फंसना पड़ सकता है। तो प्यारे दोस्तों, बेहतर होगा कि आप आगे और पीछे हर तरफ का एक बार सोच विचार जरूर करें, उसके बाद ही ऐसी कोई योजना बनाएं। प्यारे दोस्तों, वही आपको बता दें, जो लोग बेरोजगार बैठे हैं उनके रोजगार की प्राप्ति प्राप्त होगी। जी हां प्यारे दोस्तों, यदि आपको कहीं पर रिज्यूम दिया है, कहीं पर जॉब के लिए इंटरव्यू दिया है, वहां से आपको फोन कॉल आ सकता है और यह शुभ सूचना आपको प्राप्त हो सकता है। इस दौरान प्यारे दोस्तों, आपके मन की कोई इच्छा भी पूरी हो सकती है, जिसके चलते आपके प्रसन्नता का ठिकाना नहीं रहेगा। प्यारे दोस्तों, इस दौरान आपका सभी समय बड़ा ही अच्छा गुजरेगा। बस किसी नए बिजनेस की शुरुआत करके लिए रहेगा। आप किसी काम में आज पूरे रुचि दिखाएंगे, लेकिन यदि आपने पहले कोई निवेश किया था तो आज आपको उससे कोई नुकसान हो सकता है। आपकी पुरानी गलती से आज आपको सबक लेना होगा, नहीं तो वही गलती आप दोबारा कर सकते हैं। प्यारे दोस्तों, यह समय सुख समृद्धि दिलाने वाला रहेगा। आपके अंदर कुछ एक्स्ट्रा एनर्जी रहने के कारण आप प्रत्येक कार्य में पूरी रुचि दिखाएंगे और भाग्य के दृष्टिकोण से भी दिन उत्तम रहेगा। आपके पास धन की आवक भरपूर मात्रा में होगी, जिससे आप खुला खर्च करेंगे। लेकिन यदि आपसे कोई धन उधार मांगे तो आपको उसे बहुत ही सोच विचार कर देना होगा।
नहीं तो आपके उस धन के वापस आने की संभावना बहुत कम है। कुछ मामलों में आपके खर्चा आपको परेशान कर सकते हैं, जिनको पर आपको लगाम लगानी होगी। आप किसी विरोधी की बात को लेकर आज आप परेशान रहेंगे और आपके मन में आज कोई ऐसी बात आ सकती है जिससे आप आपका कोई आपसी वाद विवाद भी बात पनप सकता है। आपका यह समय दिन शुभ सूचना लेकर आएगा। आज आपको संतान पक्ष की ओर से कोई प्रश्न तथा एक सूचना सुनने को मिल सकती है और आप अपनी सेहत में चल रही गिरावट को लेकर यदि परेशान थे तो आज वह भी दूर होगी और आपकी किसी मित्र से लंबे समय बाद मुलाकात होगी, जिसमें आपको पुराने गिले शिकवे नहीं उखाड़ने हैं। जो जातक राजनीतिक क्षेत्रों में कार्यरत हैं, उन्होंने आज किसी बड़े नेता से मिलने का मौका मिल सकता है। यदि कोई कानूनी मामला लंबे समय से चल रहा है तो उसमें आज आपको जीत मिल सकती है। विद्यार्थियों के उच्च शिक्षा के मार्ग प्रशस्त होंगे और यदि किसी से उधार लेंगे तो वह भी आपको आसानी से मिल जाएगा। आपका यह दिन महत्वपूर्ण निर्णय को लेने के लिए रहेगा। आज आपके आकर्षण को देखकर आपके विरोधी आपस में लड़कर ही नष्ट हो जाएंगे और आप अपने परिवार के सदस्य के साथ आप किसी मांगलिक उत्सव में सम्मिलित हो सकते हैं। आपको किसी काम को लेकर आज उत्साह बना रहेगा, लेकिन फिर भी आप उन्हें समय रहते पूरा करेंगे। युवा वर्ग के जातकों को वाहन बहुत ही सावधानी से चलाना होगा, नहीं तो उन्हें कोई चोट चपेट लग सकती है। और यदि उन्होंने किसी को धन उधार दिया था तो उस धन के वापस आने की संभावना भी बहुत कम है। व्यापार कर रहे लोगों के लिए दिन पहले से बेहतर रहेगा और आप आज किसी बड़े निवेश को करने के लिए वरिष्ठ सदस्यों से बातचीत कर सकते हैं। आपका यह समय उन्नति दिलाने वाला रहेगा। जीवन साथी का सहयोग आपको भरपूर मात्रा में मिलता दिख रहा है। आपको किसी काम के समय पर पूरा ना होने के कारण निराशा होगी और किसी विपरीत परिस्थिति में भी आपको धैर्य रखकर चलना होगा। उस पर नियंत्रण बनाए रखें। यदि आप अपनी आर्थिक स्थिति को लेकर लंबे समय से परेशान चल रहे थे तो आपकी वह चिता समाप्त होगी। वही कुछ लोग लोगों का यह समय आर्थिक दृष्टिकोण से उत्तम रहने वाला है। आप अपने शत्रुओं पर अच्छा काम करके भारी पड़ेंगे और वह आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे। लेकिन नौकरी में कार्यरत लोगों के अधिकारी आज उनके कामों से प्रसन्न रहेंगे। आपको किसी गलत व्यक्ति की हां में हां मिलाने से बचना होगा। वह किसी जोखिम अरे काम में हाथ ना डालें, नहीं तो समस्या हो सकती है। आप अपने परिजनों के साथ किसी धार्मिक यात्रा पर जाने की योजना बना सकते हैं। अपने प्रिया से आज अपने दिल की बात कह सकते हैं, जिससे आपका प्रेम और गहरा होगा।
आपके कुछ रुके हुए काम समय से पूरे होंगे, जिससे आपको प्रसन्नता होगी। वहीं कुछ व्यापार कर रहे हो आज थोड़ा परेशान रहेंगे, क्योंकि उन्हें मन मुताबिक लाभ नहीं मिलेगा, लेकिन फिर भी वह किसी टेंशन को लिए बिना आगे बढ़ेंगे और अपने दैनिक खर्च भी आसानी से निकाल पाएंगे। आपको आज जीवन साथी का पूरा सहयोग गयो व सानिध्य भरपूर मात्रा में मिलता दिख रहा है। वहीं आप सभी खुशियों भरा रहने वाला है। अविवाहित जातकों की अपने साथी से मुलाकात हो सकती है और कार्य क्षेत्र में आज कुछ नया करने की कोशिश में लगे रहेंगे, जिससे अधिकारी भी आपसे प्रसन्न रहेंगे। लेकिन आप किसी अजनबी व्यक्ति से अपने मन की बात को शेयर ना करें, नहीं तो वह उसका फायदा उठा सकते हैं। विद्यार्थियों को शिक्षा में आ रही समस्याओं से मुक्ति मिलेगी, नवी वस्त्राभूषण की प्राप्ति होगी, शुभ कार्य ऊ में शामिल होंगे, आर्थिक क्षेत्र में इच्छित परिणाम बनेंगे, सात्विकता रखेंगे, हर्ष आनंद से समय बिताएंगे, प्रदर्शन के अवसर बने रहेंगे, तेजी दिखाएंगे, कुल कुटुंब से सहज बने रहेंगे, परंपरागत व्यवसाय में तेजी रखेंगे, नैतिक मूल्यों को महत्व देंगे, श्रेष्ठ जनों का घर आगमन होगा। वही प्रेम जीवन की दृष्टिकोण से देखा जाए तो यह समय काफी उत्तम साबित होने वाला है। जो लोग प्रेम जीवन में जीते हैं वह अपने भविष्य से जुड़ा कोई बड़ा फैसला ले सकते हैं, जैसे कि विवाह से संबंधित कोई निर्णय ले सकते हैं, लेकिन भावनाओं में आकर कोई भी फैसला ना करें, अन्यथा बाद में आपको पछताना पड़ सकता है। प्यारे दोस्तों, जो लोग प्रेम विवाह करने की योजना बनाई है और घर वालों से बातचीत करना चाहते हैं, दोनों लोगों को थोड़ा सावधान और सतर्क रहना होगा, क्योंकि संभव है कि आपके घर वाले आपके बातों को न समझ पाए, खास करके जब आप अंतर्जातीय विवाह करने जा रहे हैं।
यह वो समय है जब जीवन में एक ऐसी विचित्र घटना घटित होने वाली है जो आपकी किस्मत के दरवाजे खोल देगी। आने वाले तीन दिनों के भीतर पैसों की बारिश होने वाली है और यह एक ऐसा समय है जब आपको हर एक छोटी से छोटी बात पर ध्यान देना होगा, क्योंकि कुबेर महाराज जब प्रसन्न होते हैं तो जीवन में ऐसी घटनाएं होती हैं जो आपकी कल्पना से भी परे होती हैं। देखिए दोस्तों, जब माता लक्ष्मी और भगवान कुबेर महाराज एक साथ मेहरबान होते हैं तो वह केवल पैसों का प्रवाह ही नहीं, बल्कि जीवन के हर पहलू में खुशियों का दौर लेकर आते हैं। यह वो समय है जब अचानक से आपको ऐसे अवसर मिल सकते हैं जो पहले कभी नहीं मिले। कोई पुराना अटका हुआ पैसा आपके पास लौट सकता है या किसी नई योजना से आपको अचानक लाभ हो सकता है। आपको ऐसा महसूस हो सकता है कि कहीं से अचानक धन की प्राप्ति हो रही है, जैसे आपकी मेहनत का फल अब खुलकर मिलने वाला है। इस विचित्र घटना का सबसे बड़ा संकेत यह होगा कि आपके आसपास का माहौल पहले से कहीं अधिक सकारात्मक और ऊर्जा से भरा हुआ महसूस होगा।
आप देखेंगे कि जिन समस्याओं से आप लंबे समय से जूझ रहे थे वह अब स्वयं ही हल होने लगेंगी। यह केवल धन की बारिश नहीं होगी, बल्कि आपका भाग्य ऐसा चमकेगा कि आप जो भी हाथ लगाएंगे वह सोने में बदल जाएगा। कुबेर महाराज की कृपा से जीवन के हर कोने में समृद्धि का संचार होगा। दोस्तों, इस समय आपको कुछ खास बातों का ध्यान रखना होगा ताकि आप इस अवसर का पूरा लाभ उठा सकें। सबसे पहले अपनी सोच को पूरी तरह सकारात्मक रखें। यह समय नकारात्मकता से दूर रहने का है। अगर आपके मन में कोई भी संदेह या नकारात्मक विचार आते हैं तो उसे तुरंत दूर कर दें, क्योंकि जब भगवान कुबेर की कृपा होती है तो वे केवल उन पर बरसते हैं जो पूरे मन से उन पर विश्वास रखते हैं। इसके अलावा ध्यान रखें कि किसी भी प्रकार का अहंकार आपके रास्ते में न आने पाए। जब कुबेर महाराज की कृपा होती है तो वह व्यक्ति को बहुत तेजी से ऊंचाइयों पर ले जाते हैं और इसी समय यह जरूरी होता है कि आप अपनी विनम्रता को बनाए रखें। आपको कोई भी अवसर मिले उसे पूरी लगन और ईमानदारी से अपनाएं। किसी भी प्रकार की आलस्य या लापरवाही इस समय आपके लिए हानिकारक हो सकती है। अब बात करते हैं उस विचित्र घटना की जो आने वाले तीन दिनों में घटित हो सकती है। यह घटना जीवन में एक ऐसा मोड़ ला सकती है जिसकी उम्मीद आपने कभी नहीं की होगी। यह किसी पुरानी संपत्ति का अचानक से वापस मिलना हो सकता है या फिर कोई ऐसा सौदा जो आपको असीम लाभ पहुंचाए। कुबेर महाराज जब प्रसन्न होते हैं तो वह अपने भक्तों के जीवन में असंभव को संभव बना देते हैं। आपको यह महसूस हो सकता है कि जैसे कोई अदृश्य शक्ति आपके हर कार्य को सफल बना रही है। ध्यान देने योग्य बात यह है कि इस समय आपको अपने परिवार और करीबी लोगों का पूरा सहयोग मिलेगा। जिन रिश्तों में पहले कुछ मनमुटाव था वे भी इस समय ठीक हो सकते हैं। यह वह समय है जब धन के साथ साथ आपके रिश्तों में भी मधुरता का प्रवाह होगा। आपको अपने परिवार से वो प्यार और सम्मान मिलेगा जिसकी आपको लंबे समय से प्रतीक्षा थी। कुबेर महाराज की कृपा से आपके घर में शांति और समृद्धि का माहौल बनेगा और यह सब आपके धैर्य और विश्वास का परिणाम होगा। अंत में एक बात का हमेशा ध्यान रखें कि इस समय का पूरा लाभ तभी उठा सकते हैं जब आप अपनी मेहनत और ईमानदारी से काम करें। कुबेर महाराज केवल उन पर कृपा करते हैं जो सच्चाई के रास्ते पर चलते हैं। यदि आप कोई भी गलत कदम उठाते हैं या किसी भी प्रकार की छल कपट का सहारा लेते हैं तो यह समय आपके लिए कठिनाई का कारण भी बन सकता है। इसलिए सच्चाई और ईमानदारी से काम करें और भगवान की कृपा को अपने जीवन में महसूस करें। तो मेरे प्यारे दोस्तों, यह समय है जब आपकी किस्मत की दिशा बदलने वाली है।
आने वाले तीन दिनों के भीतर पैसों की बारिश होगी और यह एक विचित्र घटना के रूप में आपके जीवन में आएगी। भगवान कुबेर और माता लक्ष्मी की कृपा से आपके जीवन में समृद्धि और खुशियों का दौर शुरू हो चुका है। तो दोस्तों, उम्मीद है यह जानकारी आपको पसंद आया होगा। फिर मिलते ही नहीं वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो।